om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 15 january 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया और लवलीन स्थिति का अनुभव करो के लिए जो पॉइंट दिया उसका मनन करेंगे। बाबा वरदान में बोले, दिव्य गुणों रूपी प्रभु प्रसाद खाने और खिलाने वाले संगम युगी फरिश्ता सो देवता भव। आज बाबा हम बच्चों को संगम युगी फरिश्ता सो देवता अर्थात संपूर्णता भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, दिव्य गुणों रूपी प्रभु प्रसाद खाने और खिलाने वाले संगम युगी फरिश्ता सो देवता भव। डिटेल में बाबा बोले, दिव्य गुण सबसे बड़ा प्रभु प्रसाद है। दिव्य गुण सबसे श्रेष्ठ प्रभु प्रसाद है। इस प्रसाद को खूब बांटो। जैसे एक दो में स्नेह की निशानी स्थूल टोली खिलाते हो, ऐसे ये गुणों की टोली खिलाओ। अर्थात बाबा हम बच्चों को इस संगम युग पर ब्रह्मा मुख वंशावली श्रेष्ठ ब्राह्मण बनाते हैं और हमारा गुण तथा शक्तियों से श्रृंगार करते हैं। तो बाबा सदा कहते हैं कि जो गुण ज्ञान तथा शक्तियां तुम बच्चों को प्राप्त होती हैं उनका दान करो, क्योंकि दाता के बच्चे हो तो दान करने से ये अविनाशी खजाने बढ़ते जाएंगे। तो जिस प्रकार स्थूल में टोलियां खिलाते हैं उसी प्रकार गुणों की टोली खिलाना है, अर्थात गुणों का दान देना है। आगे बाबा बोले, जिस आत्मा को जिस शक्ति की आवश्यकता है उसे अपनी मनसा अर्थात शुद्ध वृत्ति वाइब्रेशन द्वारा शक्तियों का दान दो और कर्म द्वारा गुण मूर्त बन गुण धारण करने में सहयोग दो। तो इसी विधि से संगम युग का जो लक्ष्य है फरिश्ता सो देवता, यह सहज सर्व में प्रत्यक्ष दिखाई देगा।
अर्थात बाबा आज जो हम बच्चों का लक्ष्य है, नर से नारायण बनना, अर्थात फरिश्ता सो देवता बनना, उस लक्ष्य की प्राप्ति की सहज विधि बता रहे हैं कि जिस प्रकार तुम आत्माओं को गुण ज्ञान तथा शक्तियां प्राप्त हुई हैं, उन गुण ज्ञान तथा शक्तियों को सर्व आत्माओं को दान करो। जिस आत्मा को जिस शक्ति की आवश्यकता है, जिस आत्मा को जिस गुण की आवश्यकता है, उन्हें अपने शुभ संकल्पों द्वारा, श्रेष्ठ वाइब्रेशन द्वारा, श्रेष्ठ वृत्ति द्वारा, कर्म द्वारा, बोल द्वारा, चाल चलन द्वारा दान दो। तो जितना जितना तुम स्वरूप में लाकर गुणवान बनोगे और शक्तियां धारण कर शक्तियों का अनुभवी मूर्त बनोगे, उन्हें प्रयोग में लाओगे, उतना उतना वह सहज सर्व को प्राप्त होंगी। अर्थात हमारे कर्म ऐसे हों, हमारे बोल ऐसे हों, हमारी चाल चलन ऐसी हो जैसे सतयुगी देवी देवताओं की। तो हमारे गुण ज्ञान तथा शक्तियां हमारे कर्म द्वारा, हमारे बोल द्वारा, हमारे चाल चलन द्वारा प्रत्यक्ष हो। तो बाबा कहते संपूर्ण रूप प्रत्यक्ष दिखाई देगा। तो ऐसे ही अब इस संगम युग पर पिता परमात्मा की सपूत संतान बन, पिता परमात्मा से प्राप्त खजानों का दान कर अपने को भरपूर, संपन्न, संतुष्ट व संपूर्ण बनाना है। स्लोगन में बाबा बोले, सदा उमंग उत्साह में रहना, यही ब्राह्मण जीवन का श्वास है। सदा उमंग उत्साह में रहना, यही ब्राह्मण जीवन का श्वास है। अर्थात उमंग उत्साह में वे रह सकते हैं जो संपन्न हैं, संतुष्ट हैं। ब्राह्मण जीवन जब हम बच्चों को प्राप्त होता है तो हमें एक पिता परमात्मा से सर्व वरदान प्राप्त होते हैं, सर्व गुणों की प्राप्ति होती है, सर्व शक्तियों की प्राप्ति होती है। तो सदा हम बच्चों को उमंग उत्साह में रहना यही ब्राह्मण जीवन की श्वास है, क्योंकि ब्राह्मणों का गायन है, अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। लवलीन स्थिति का अनुभव करो के लिए बाबा ने पॉइंट दिया, परमात्मा प्यार के अनुभव में सहज योगी बन उड़ते रहो। परमात्मा प्यार उड़ाने का साधन है। उड़ने वाले कभी धरनी की आकर्षण में आ नहीं सकते। माया का कितना भी आकर्षित रूप हो, लेकिन वह आकर्षण उड़ती कला वालों के पास पहुंच नहीं सकती। अर्थात माया अपने जो भी स्वरूप से आक्रमण करती है, माया अपना कैसा भी रूप बनाकर, कैसा भी हमें हमें अपनी ओर आकर्षित करे, पर जब हम स्वस्थिति में स्थित होते हैं, अर्थात देह तथा देह की दुनिया से न्यारे उपराम खुद को आत्मा अनुभव करते हैं, फरिश्ता स्वरूप में स्थित होते हैं, तो फिर हम देह के आकर्षण से उपराम न्यारे और एक पिता परमात्मा के प्यारे बन जाते हैं। तो जितना जितना खुद को इस देह से उपराम फरिश्ता स्वरूप में अनुभव करेंगे, उतना उतना माया के वार से बचेंगे और पिता परमात्मा की लगन में मगन रहकर उड़ सकेंगे। तो उड़ने के लिए, हल्का रहने के लिए, देह से, देह के संबंध से, कर्म के बंधन से सदा खुद को न्यारा समझना है, क्योंकि यह जो मर्जीवा जन्म हमें प्राप्त हुआ है, यह परमात्मा द्वारा सेवा अर्थ प्राप्त हुआ है। तो हमारे मन और बुद्धि इस पांच तत्वों की दुनिया से सदा उपराम अर्थात अपने पिता पर एकाग्र होना चाहिए। तो जितना जितना अपने मन और बुद्धि को पिता परमात्मा की लगन में मगन करेंगे, उतना उतना लवलीन स्थिति का अनुभव कर सकेंगे और माया के आकर्षण से भी उपराम रह सकेंगे। अच्छा, om shanti.
om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.